वहीं देश में अब एक जुलाई से नए आपराधिक कानून लागू होने जा रहे हैं। हत्या, लूट, बलात्कार जैसे कई गंभीर अपराधों पर घर बैठे ही ई एफ I R दर्ज कराई जा सकेगी। भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता के नियम से लोगों को अब थानों के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। बता दें कि जिले के सभी पुलिस अधिकारियों और थाना प्रभारी, चौकी प्रभारी की एक बैठक की गई और दिशा निर्देश भी दिए गए हैं कि किसी तरह एफ I R पर कार्य करना है। दरअसल ग्वालियर के पुलिस अधीक्षक कार्यालय में नए कानून को लेकर तैयारी शुरू कर दी गई है। चौकी से लेकर थानों तक इस संबंध में सभी थाना प्रभारी और चौकी प्रभारियों सहित पुलिस अधिकारियों को प्रशिक्षण दिया जा रहा है कि नए कानून की किस तरह व्यवस्था करनी है। पुलिस अधीक्षक धर्मवीर सिंह ने बताया कि भारत की जो न्याय प्रणाली है उसमें बहुत ही आधारभूत परिवर्तन नए कानून की तरह हुए हैं। एक जुलाई से जो क्रिमिनल जस्टिस से संबंधित जो तीन नए कानून हैं उनका क्रियान्वयन होने जा रहा है। नए कानून नागरिकों के अधिकारों पर आधारित है, जिसको लेकर आज चर्चा की गई है।
देखिए, जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसमें तीनों नए कानून एक जुलाई से क्रियान्वित होने जा रहे हैं। तीनों कानूनों में किस प्रकार के परिवर्तन आए हैं उससे आम नागरिकों को भी अवगत कराने के लिए एक तारीख को सभी थानों में कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। स्थानीय स्तर पर जो भी प्रबुद्धजन हैं, जो भी स्टेक होल्डर्स हैं, उनको बुला के संवाद करेंगे, परिचर्चा करेंगे, उनको अवगत कराएंगे कि ये वर्तमान के जो कानून हैं किस प्रकार से नागरिक के अधिकारों के लिए प्रतिबद्धित हैं। पुराने कानूनों और नए कानूनों में अंतर ये है कि पुराने कानून दंड पे आधारित थे, वर्तमान कानून न्याय पे आधारित हैं। ये पीड़ित की रक्षा के लिए, पीड़ित की मदद के लिए आधारित हैं। कई सारे ऐसे परिवर्तन हुए हैं जो नागरिकों को बहुत बड़ी सुविधा देने वाले हैं। आज एक तारीख के बाद कोई भी नागरिक अपनी किसी भी अपराध की सूचना ई एफ I R के रूप में दे सकते हैं, उनकी सूचना दर्ज की जाएगी। इसी प्रकार से अब कोई क्षेत्राधिकार का मसला नहीं है, कोई भी व्यक्ति अपने देश में कहीं भी बैठ के अपनी जीरो पे एफ I R दर्ज करा सकते हैं। ऐसे ही बहुत सारे परिवर्तन हुए हैं जिससे न्याय प्रणाली सुगम होगी, शीघ्र होगी, पारदर्शिता आएगी, टेक्नोलॉजी का उपयोग बढ़ रहा है, वीडियो रिकॉर्डिंग होगी, तो ना, नागरिकों की सुविधा पे आधारित हैं, <clears throat> transparency पे आधारित हैं। तो ये कानून निश्चित रूप से हमारे नागरिकों के लिए बहुत ही उपयोगी साबित होंगे।